नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Indian football से जुड़ी एक और नए वीडियो में। तो गाइस इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आईएसएल 2021 से जुड़ी कुछ नए और इंपॉर्टेंट ट्रांसफर अपडेट के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा सबसे पहला अपडेट निकल कर आया है ओडिशा एफसी के बारे में। तो गाइस ओडिशा एफसी ने यहाँ पर ऑफिशियल तरीके से कंफर्म साइनिंग कर लिया है एक न्यू स्ट्राइकर को, जिसका नाम है भाई दिएगो माउरिसियो। तो दिएगो माउरिसियो एक ब्राजीलियन सेंटर फॉरवर्ड है और इनका एज है 29। इन्होंने अपना यूथ करियर में ब्राजील का अंडर 19 और अंडर 20 टीम की तरफ से नेमार के साथ खेला है। इसके अलावा ब्राजीलियन स्टार रोनाल्डिनो के साथ भी इन्होंने एक ही टीम में खेला है। इसके अलावा क्लब करियर के अंदर भी इन्होंने K one league, Brazilian first tier Serie A, Russian Premier League है जो रशियन फर्स्ट टायर लीग है, इसके अलावा लीगा नॉस और चाइनीज सुपर लीग में भी इन्होंने बहुत सारा क्लबों की तरफ से खेला है। तो बहुत ही जबरदस्त एक स्ट्राइकर है दिएगो माउरिसियो और इनको अब ऑफिशियल तरीके से कंफर्म साइनिंग कर लिया है Odisha FC next season ISL के लिए। उसके बाद अगर बात किया जाए kerala blasters एफसी के बारे में, तो गाइस kerala blasters एफसी ने यहाँ पर दो नए विदेशी खिलाड़ियों के ऊपर अपना इंटरेस्ट दिखाया है, जिनमें से एक है भाई फैकुंडो पेरेरा। तो इनके बारे में अगर बात किया जाए तो फैकुंडो पेरेरा एक बत्तीस वर्षीय अर्जेंटाइन सेंटर फॉरवर्ड है जो mainly as a second striker के तौर पर खेलते हैं और इसके अलावा ये अटैकिंग मिडफील्ड और राइट विंगर के पोजीशन में भी खेल सकते हैं। इनके अगर करियर स्टैट्स देखा जाए तो इन्होंने अपना क्लब करियर के अंदर अर्जेंटाइन सुपर लीगा में बहुत सारा क्लबों की तरफ से खेला है। इसके अलावा Greece first division, Cyprus top tier और मैक्सिकन फर्स्ट टायर लीग के अंदर भी इन्होंने बहुत सारा क्लबों की तरफ से खेला है। तो बहुत ही एक्सपीरियंस एक स्ट्राइकर है फैकुंडो पेरेरा और इनके ऊपर आप इंटरेस्ट दिखाया है kerala blasters एफसी अगले सीजन के लिए। उसके बाद दूसरे खिलाड़ी के बारे में अगर बात किया जाए तो भाई दूसरा खिलाड़ी है former Colombian international defender Pedro Franco. बहुत ही अनुभवी एक डिफेंडर है, उम्र है सिर्फ 29, कोलंबिया से बिलोंग करते हैं और ये खेलते हैं मेनली सेंटर बैक के पोजीशन में। इन्होंने अपना क्लब करियर के अंदर तुर्की फर्स्ट टायर लीग में बेसिकटास जेके और बोलोस्पोर फुटबॉल क्लब के तरफ से बहुत सारा मैचेस खेला है। अर्जेंटाइन सुपर लीग में इन्होंने खेला है सान लॉरेंजो के तरफ से और इसके अलावा कोलंबियन फर्स्ट टायर लीग में भी इन्होंने खेला है मिलोनारियोस एफसी और सीडी अमेरिका के तरफ से। वही अगर बात किया जाए इंटरनेशनल करियर के बारे में तो गाइस इंटरनेशनल करियर के अंदर भी इन्होंने कोलंबिया का अंडर ट्वेंटी और सीनियर टीम के तरफ से खेला है। तो इनके ऊपर भी अब इंटरेस्ट दिखाया है kerala blasters एफसी अगले सीजन के लिए। अगला अपडेट निकल कर आए हैं हैदराबाद एफसी की तरफ से। तो गाइस हैदराबाद एफसी ने यहाँ पर ऑफिशियल तरीके से एकदम कंफर्म साइनिंग कर लिया है उनका न्यू हेड कोच के तौर पर मानोलो मार्क्वेज रोका को। ये एक स्पेनिश फुटबॉल मैनेजर है, उम्र है 51 और इनका प्रीफर्ड फॉर्मेशन है 3-4-2-1। इन्होंने अपना कोचिंग करियर के अंदर स्पेनिश थर्ड टायर लीग में RCD Espanyol, C A Badalona, A E part और सेंट एंड्रू के तरफ से हेड कोचिंग किया है। ला लीगा टू के अंदर भी इन्होंने पालमास एथलेटिको का हेड कोच रह चुका है। इसके अलावा थाईवान लीग और क्रोएशियन फर्स्ट टायर लीग के अंदर भी इन्होंने बहुत सारे क्लबों की तरफ से हेड कोचिंग किया है। नेक्स्ट अगर बात किया जाए भाई मोहम्मद लार्बी के बारे में तो गाइस थोड़ी दिन पहले ही यहाँ पर मोहम्मद लार्बी मुंबई सिटी एफसी के साथ पूरी तरीके से पार्ट हो चुका था और अब ये फ्रांस का एक third division club SO Cholet के साथ ऑफिशियल तरीके से ज्वाइनिंग हो चुका है, यानी कि मोहम्मद लारबी अब फ्रांस थर्ड टायर लीग में खेलने वाले हैं एसओ सॉलेट के तरफ से। नेक्स्ट अगर बात किया जाए जमशेदपुर एफसी के बारे में तो गाइस जमशेदपुर एफसी ने यहाँ पर ऑफिशियल तरीके से कंफर्म साइनिंग कर लिया है एलेक्स लीमा को। तो गाइस एलेक्स लीमा एक इकतीस वर्षीय ब्राजीलियन सेंट्रल मिडफील्डर है, जिन्होंने इससे पहले वियतनाम लोअर डिवीजन के साथ साथ वियतनाम का फर्स्ट टायर और कोरियन सेकेंड टायर लीग के अंदर भी बहुत सारे क्लबों की तरफ से खेला है। और इसके अलावा इन्होंने एमएलएस में भी खेला है हाउस्टन डायनामो और शिकागो फायर की तरफ से। एंड गाइस जमशेदपुर एफसी का जो न्यू हेड कोच है ओएन कोयल, उनके साथ इन्होंने पहले भी काम कर चुका है एमएलएस के अंदर हाउस्टन डायनामो के साथ। तो गाइस एलेक्स लीमा को अब ऑफिशियली कंफर्म साइनिंग कर लिया है जमशेदपुर एफसी आईएसएल 2021 के लिए। एंड गाइस इसके अलावा टीपी रहनेश जो कि last year Kerala Blasters FC की तरफ से खेल रहा था, उनके साथ भी जमशेदपुर एफसी का यहाँ पर बातचीत कंप्लीट हो चुका है और अब जमशेदपुर एफसी टीपी रहनेश को भी बहुत जल्दी ही साइनिंग करने वाले हैं। चलिए ये साइनिंग भी जब ऑफिशियली अनाउंसमेंट के साथ हो जाएगा तो मैं आप लोगों को एक बार फिर से इंफॉर्मेशन दे दूंगा। उसके बाद हमारा नेक्स्ट अपडेट निकल कर आए हैं चेन्नई एफसी की तरफ से। तो गाइस नर्जियस वल्स्किस का रिप्लेसमेंट के तौर पर चेन्नई एफसी यहाँ पर साइन करने वाले हैं एक रोमानियन स्ट्राइकर को, जिसका नाम है लिव्यू एंटल। तो गाइस इनके बारे में अगर बात किया जाए तो लिव्यू एंटल एक इकतीस वर्षीय former Romanian international centre forward है। इनका अगर क्लब करियर देखा जाए तो इन्होंने तुर्की first tier, Israel top tier और रोमानियन फर्स्ट डिवीजन लीग के अंदर बहुत सारे क्लबों की तरफ से खेला है। इसके अलावा लिथुआनियन फर्स्ट टायर लीग के अंदर भी इन्होंने लगातार तीन सीजन में टोटल 45 गोल्स दागे हैं और 9 असिस्ट भी किया है। वही अगर इनका इंटरनेशनल करियर की तरफ देखा जाए तो इन्होंने अपना इंटरनेशनल करियर में भी रोमानिया का अंडर 21 और रोमानियन सीनियर टीम की तरफ से भी खेला है। तो गाइस बहुत ही जबरदस्त एक स्ट्राइकर है Liviu Antal, European top tier league में खेलने का एक्सपीरियंस भी इनके पास मौजूद है। तो चेन्नई एफसी की तरफ से ये खिलाड़ी नार्जियस वाल्स्किस का एक परफेक्ट रिप्लेसमेंट हो सकते हैं। और अब अगर बात किया जाए भाई एफसी गोवा के बारे में तो गाइस एफसी गोवा ने यहाँ पर अपना एशियन कोटा का लिस्ट को पूरा करते हुए लगभग साइनिंग ही कर लिया है एक ईरानियन डिफेंडर को, जिसका नाम है हादी मोहम्मदी। तो गाइस हादी मोहम्मदी एक ईरानियन डिफेंडर है जो मेनली सेंटर बैक के पोजीशन में खेलते हैं और इनका एज है 29। इन्होंने अपना क्लब करियर के अंदर पार्शियन गोल्फ लीग में दामिश गिलन एफसी, ट्रैक्टर फुटबॉल क्लब और जॉब आहान इस्फाहान की तरफ से बहुत सारा मैचेस खेला है। इसके अलावा एएफसी चैंपियंस लीग में भी इन्होंने टोटल 10 मैचेस खेला है, जहां पर उनका एक गोल भी शामिल है। और पार्शियन गोल्फ लीग में इन्होंने टोटल 135 मैचेस खेला है, जहां पर एक सेंट्रल डिफेंडर होने के बावजूद भी उनका नाम 7 गोल और 2 असिस्ट भी शामिल है। इसके अलावा भाई ईरान का अंडर 22 टीम की तरफ से भी इन्होंने खेला है। तो गाइस हादी मोहम्मदी के साथ एफसी गोवा का सब कुछ कंप्लीट हो चुका है और अब हमें सिर्फ इंतजार है ऑफिशियल अनाउंसमेंट का। चलिए जब ऑफिशियल तरीके से ये साइनिंग हो जाएगा तो मैं आप लोगों को एक बार फिर से इंफॉर्मेशन दे दूंगा। और आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर कर देना और इंडियन फुटबॉल से जुड़ी ऐसे ही इंपॉर्टेंट जानकारी के लिए अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जुड़ी नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर सेट कर लेना। तो मैं आपसे फिर मिलूंगा अगले एक नए फुटबॉल एपिसोड के साथ और तब तक के लिए bye bye, take care and have a good day.